oppo f19 series जो 8 मार्च को इंडिया में लॉन्च होने वाली है। दो phones launch होने वाले हैं, Oppo F19 Pro and Oppo F19 Pro Plus। दोनों phones के almost 95% specifications and features आ चुके हैं। दोस्तों ओप्पो के फ़ोन्स थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं, लेकिन लुक्स में तो बहुत ही अच्छे होते हैं। दूसरे फ़ोन्स के कंपेयर में वेट में भी हल्के होते हैं। तो चलिए देखते हैं दोनों फ़ोन्स के features and specifications. लेकिन उससे पहले दोस्तों, पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन बजाइए, ऑल कीजिए, ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम नए वीडियो अपलोड करते हैं। तो सबसे पहले डिस्प्ले की बात करते हैं। Oppo F19 Pro और Pro Plus में सेम ही डिस्प्ले आने वाली है। 6.43 inch की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलने वाली है। सुपर एमोलेड है तो ये सैमसंग की डिस्प्ले होगी जो बहुत ही अच्छी होती है। रिजोल्यूशन की बात करें तो दोनों फ़ोन्स में फुल एच डी प्लस resolution मिल जाएगा और स्क्रीन तो आपको पंचोल वाली मिलने वाली है, तो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी बहुत ही ज़्यादा ही मिलेगा। एक बात अच्छी है, यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले है ताकि मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस तो काफ़ी अच्छा मिलेगा और शायद वाइड वाइन एल वन सर्टिफिकेशन भी मिल जाएगा, यानी आप नेटफ्लिक्स के अंदर एच डी कंटेंट प्ले आराम से कर पाएंगे। तो ओवरऑल डिस्प्ले के मामले में तो F19 Pro और Pro Plus दोनों फ़ोन अच्छे होने वाले हैं। अब बात करते हैं कैमरे की। तो दोस्तों दोनों फ़ोन्स में quad camera setup मिल जाएगा और दोनों फ़ोन्स में सभी सेंसर सेम ही लगे हैं। प्राइमरी 48 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा, सेकेंडरी 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलेगा और जो अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है उसमें जो फील्ड ऑफ व्यू है वो 119 डिग्री की मिलेगी। फिर यहाँ पे 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर मिल जाएगा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिल जाएगा और डेप्थ सेंसर तो आपको पता ही है बोके इफेक्ट देने के लिए होता है। और सेल्फी कैमरा की बात करें तो Oppo F19 Pro और Pro Plus दोनों के अंदर 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा यानी सेल्फी कैमरा मिल जाएगा। दोस्तों क्या आप ओप्पो का फ़ोन यूज़ करते हैं? अगर करते हैं तो कैमरा के बारे में आपकी क्या राय है? Let me know in the comment section. वैसे मेरा मानना है कैमरा तो अच्छा ही होता है, लेकिन यहाँ पे जो नेचुरल फ़ोटो आनी चाहिए वो यहाँ पे नहीं मिलती है। ब्यूटिफिकेशन ज़्यादा ही रहता है। अगर मेरा रंग देखे तो मैं काला हूँ, लेकिन अगर मैं ओप्पो के फ़ोन में क्लिक करता हूँ तो उसमें जो मेरी स्किन टोन है वो फेयर हो जाएगी। तो थोड़ा ब्यूटिफिकेशन ज़्यादा रहता है, नेचुरल फ़ोटोज़ नहीं मिलते। अब बात करते हैं दोनों फ़ोन्स के परफॉर्मेंस की। F19 Pro और F19 Pro Plus के परफॉर्मेंस की बात करें तो F19 में मिलता है मीडियाटेक का P95 processor जो परफॉर्मेंस में अच्छा है और वहाँ पे जो वीआर का ग्राफिक भी मिलता है तो थोड़ी बहुत अच्छी गेमिंग भी हो जाएगी, जो ट्वेल्व एन एम प्लेटफॉर्म पे बना है ये प्रोसेसर। दूसरी बात करें तो F19 Pro Plus में आ जाए तो Pro Plus में मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 800U। और दोस्तों पता है ना, ये प्रोसेसर जो है वो एक 5G processor है, 5G modem के साथ आता है, इंटीग्रेटेड होता है अंदर, लेकिन 5G modem के साथ, यानी ये 5G phone है। तो ये लो ओप्पो भी आ गया मिड सेगमेंट में 5G phone लेके, लेकिन रेडमी पीछे रह गया इस बार। ऐसा सोचा था Redmi Note 10 series के अंदर 5G phone मिल जाएगा, यानी 5G processor होगा, वहाँ पे भी सोचा था, 800U मिलेगा, लेकिन तीनों में से किसी भी फ़ोन में नहीं आया। अगर आपने Redmi Note 10 सीरीज़ का वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर कार्ट में मिल जाएगी, आप ज़रूर देख लीजिए। तीनों फ़ोन्स के सभी कुछ फीचर्स, स्पेसिफिकेशन सब मिल गए हैं अभी। दोनों फ़ोन्स में सिक्योरिटी की बात करें तो यहाँ पे दोनों फ़ोन्स में मिल जाएगा इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर, ऐसा मेरा मानना है, क्योंकि यहाँ पे दोनों में AMOLED screen दी गई है तो इन डिस्प्ले तो होगा ही। और जो मैं सोचता हूँ ओप्पो की जो प्राइस है वो थोड़ी ज़्यादा ही होती है, एक्सपेंसिव फ़ोन होते हैं तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर तो देंगे ही देंगे, और साथ में फेस अनलॉक का फीचर तो मिलेगा ही मिलेगा। अब बात करते हैं ओएस की। दोनों फ़ोन्स के अंदर मिल जाएगा Android 11 on the top, colour OS 11 मिल जाएगा, जो बहुत सारे फीचर के साथ आता है। और दोस्तों मुझे पहले लगता था कलर ओएस इतना ऑप्टिमाइज नहीं होता था, इतना अच्छा यूज़र एक्सपीरियंस जो होना चाहिए वो उसमें नहीं मिलता था, लेकिन टाइम जाने के बाद यहाँ पे इतना ऑप्टिमाइज अच्छा ओएस मिलता है। इसकी मैं कंपैरिजन सीधी ऑक्सीजन ओएस से कर सकता हूँ, और आप सोच सकते हैं अगर ऑक्सीजन ओएस के साथ कंपैरिजन कर रहा हूँ तो कितना अच्छा और ऑप्टिमाइज ओएस बन गया होगा ये। तो दोस्तों यहाँ पे एक्सपीरियंस भी अच्छा मिलेगा और बहुत सारे फीचर्स के साथ भी आता है ये। अब बात करते हैं oppo f19 pro और Pro Plus के बैटरी और चार्जिंग के बारे में। दोनों फ़ोन्स में बैटरी तो सेम ही मिलती है, 4310 mAh की बैटरी मिल जाएगी दोनों फ़ोन्स में, लेकिन charging speed में डिफ्रेंशिएट किया गया है। F19 Pro के अंदर 30 वोट का वुक फ्लैश चार्ज मिल जाएगा और F19 Pro Plus के अंदर 50 वोट का वुक फ्लैश चार्ज मिल जाएगा, यानी दोनों फ़ोन्स में charging speed में डिफ्रेंशिएट किया गया है। अब स्टोरेज और रैम की बात करें तो oppo f19 pro में एट जी बी की रैम मिल जाएगी और वन ट्वेंटी एट और टू फिफ्टी सिक्स जी बी का स्टोरेज ऑप्शन मिल जाएगा। और स्टोरेज टाइप की बात करें तो U F S two point one मिलेगा। वही Oppo F19 Pro Plus की बात करें तो अभी रूमर्स के हिसाब से एट जी बी की रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी की स्टोरेज वेरिएंट मिल जाएगा। यहाँ पे two hundred fifty six G B का स्टोरेज ऑप्शन शायद नहीं मिलेगा। तो दोस्तों फ़ोन में मेजर डिफरेंस तो सिर्फ प्रोसेसर का है और charging speed का ही लगता है, लेकिन ये सब एक रूमर्स है जो 8 मार्च को लॉन्च होगा तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और लॉन्च होने के बाद मैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू तो करने ही वाला हूँ, तो तब देख लेंगे। और दोस्तों इसी महीने बहुत सारे नए फ़ोन्स लॉन्च होने वाले हैं, जहाँ पे बहुत सारे फ्लैगशिप फ़ोन्स भी शामिल है। और दोस्तों आपने मेरा अपकमिंग फ़ोन्स इन मार्च 2021 का वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर कार्ड में मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं आप अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day and keep smiling.